दोस्तों यदि आप भी अपनी लाइफ में कुछ नया सीखने की चाह रखते हैं, तो इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों, कई एक हजार वर्षों बाद 26 अगस्त सोमवार को बहुत ही दुरलब और दिव्य संयोग बनने जा रहा है, क्योंकि इस दिन जन्माष्टमी के पावन पर्व के साथ साथ, राज योग, अमरित सिध्य योग और साथ ही धन लक्ष्मी जैसे कई योग बन रहे हैं और इस दिन भगवान श्री कृष्ण सबसे अधिक प्रसन्न होने वाले हैं। इसलिए दोस्तों, अगर आप भी भगवान श्री कृष्ण जी से इस दिन जो भी सच्चे दिल से मांगेंगे, वह मनोकामना आपकी जरूर पूरी होगी। वहीं दोस्तों, कृष्ण भगवान को प्रसन्न करने के लिए इस जनमाष्टमी पर तुलसी की जड़ की मिट्टी से जुड़ा ये उपाय जरूर करना चाहिए। कमेंट में जय श्री कृष्ण राधे राधे लिखना न भूले दोस्तों जनमा करें। गड़ियाल बजाकर उनके जनम की खुशियां बांटी जाती है। दोस्तों, जनमाष्टमी का पर्व मतुरा और व्रिंदावन में बहुत ही धूम धाम से मनाया जाता है। खासकर मंदिरों और घरों में लोग बाल गोपाल के जनम उत्सव का आयोजन भी है, भी करते हैं और बाल गोपाल के लिए पाल की भी सजाते हैं। ऐसी मान्यता है कि भगवान विश्णु जी ने धर्म की स्थापना करने के लिए श्री कृष्ण जी के रूप में जनम लिया था। इस दिन वरत धारण कर श्री कृष्ण जी का स्मरण करना अत्यन्त ही फलदाई होता। सह शास्त्रों में जन्माश्टमी के वरत को वरत का राजा कहा गया है। दोस्तों भविश्य पुराण में इस वरत के संदर्भ में उलेख है कि जीस घर में यह वरत किया जाता है। वहां अकाल, मृत्यू, गर्भपात, दुर्भाग्य तथा कलह नहीं होता है। जो एक बार तभी इस वरत को करता है, वो संसार के सभी सुखों को भोग कर विश्णू लोक में निवास करता है। दोस्तों इस दिन लोग पूरा दिन वरत उपवास रखते हैं और आपको बता दें कि जन्माश्टमी का वरत अश्टमी तिथी से शुरू होता है और इस वरत का पारण नवमी तिथी में ही करना चाहिए तभी इस वरत का पूरा फल प्राप्त होता है। इसलिए जो लोग इस वरत को रखें उन्हें सप्तमी की रात में हलका जब हम सात्विक बाट भोजन करना चाहिए। साथ ही ब्रह्म चर्य का पालन करना चाहिए। दोस्तों जन्माश्टम इसके बाद पूर्व या उत्तर दिशा की ओर मुह करके बैठ जाएं और अपने हाथ में थोड़ा सा जल, पुष्प और अक्षत ले लें और जन्माष्टमी के व्रत का संकल्प करें। इसके बाद भगवान श्री कृष्ण जी की विधिवत पूजा करें और दोस्तों आपको बता दें कि भगवान श्री कृष्ण जी की पूजा निशित नाल यानि आंधी रात में करने की परंपरा रही है और कई घरों में रात बारह बजे भगवान श्री कृष्ण जी का जन् पहले ही एक पत्ते वाल्व हैं, उसका खीरा ले ले और उसको थोड़ा सा काट कर उसमें कृष्ण जी को बैठा दे। फिर जब बारह बजे तो भगवान को उस खीरे से बाहर निकाल कर एक सिक्के की मदद से खीरे को काट दे। इसे नाल छेदन कहा जाता है। इसके बाद उ शुद्ध जल से सनान करने के बाद उन्हें साफ कपड़े से पोच कर उन्हें नए और सुंदर चमकीले वस्त्र धारन कराएं और उनका श्रंगार करें। इसके बाद उन्हें जूले या सिंहासन में विराजमान करें। ध्यान रहे। इस दौरान आप कृष्ण नाम का जा भोग में आप माखन, मिश्री, पंचामृत, नारियल से बनी मिठाई या धनिया की पंजीरी का भोग लगाएं हैं। ध्यान रहे उसमें तुलसी का पत्ता जरूर डालें। इसके बाद धूप दीप जलाकर भगवान श्री कृष्ण जी की आरती जरूर करें और कृष्ण जी को इस दिन जूला जरूर जूला ये दोस्तों जन्माष्टमी की रात को लोग रात्री जागरण करके भजन, रंग, कीर्तन एवं शोभर आदी भी गाते हैं। इससे आपको शुभ फल की प्राप्ति होती है। आपको बता दें कि कुछ लोग रात्री की पूजा के अपने वरत का पारण, ये करते हैं ध्यान रहे कि आप प्रसाद खाकर ही अपने वरत का पारण करें। दोस्तों, जन्माष्टमी का वरत लोग अलग-अलग तरह से रखते हैं। कुछ लोग इन दिन निर्जला रखते हैं, यानि दिन में पानी नहीं पीते हैं। वही आपके शरीर में पानी की कमी नहीं होने देंगे. तर्बूज, खर्बूजा, ककडी जैसे अधिक पानी वाले फल ले सकते हैं. अमरूद, केला और सेब भी खा सकते हैं और आप दही की लस्सी व्रत की शुरुआत इससे पहले पी सकते हैं. लस्सी पीने से आपको ज्यादा प पर यह ध्यान रखें कि व्रत तोड़ते वक्त आपको बहुत ज्यादा भारी खाना नहीं खाना चाहिए. इससे गैस बन सकती है. चलिए, अब जानते हैं कि साल 2024 में जन्माष्टमी का पर्व कब मनाया जाएगा, तो आपको बता दें. जन्माष्टमी कृष्ण पक्ष की तीन उन्टीनी से शुरू होगी और सत्ताईस अगस्त मंगलवार को दो उन्नीस तक रहेंगी, इसलिए इस दिन तीन सब पचियान से रोहिनी नक्षत्र शुरू होगा. दोस्तों, जन्माष्टमी के लिए इस बार शुभ मुहूर्थ 45 मिनट का है, जो बारा एक से बारा ब की गई पूजा उनकी आत्मा को मुक्ति प्रदान करेगी. इस दिन का वरतनी संतान को भी संतान का सुख देने वाला होता है. ऐसे में इस बार जन्माष्टमी का वरत करना अपनाना भूले. साथ ही जो इस वरत को शुरू करना चाहते हैं, तो इस बार उनके लिए यह सबसे अच्छा मौका है भगवान श्री कृष्ण की कृपा पाने का. ऐसे में वह भी इस बार वरत को शुरू कर सकते हैं. तो दोस्तों आईए, अब. आप जानते हैं तो असली की जड़ की मिट्टी के चमतकारी उपाए. दोस्तों तुलसी ना केवल एक पौधा है, बलकि तुल तुलसी मईया कहा जाता है. तुलसी के हर पत्ते में साक्षात भगवान श्री विष्णु का वास समझा जाता है. इस धारा पर जो भी देवता मानव रूप में वितरित हुए, उनमें से हर एक ने माता तुलसी की पूजा जरूर की है. जीज घर में इसका वास होता है, वह आध्यात्मिक उन्नती के साथ सुख, शांती और आर्थिक सम्रिध्य स्वतह ही आती है. प्रति दिन, सुबह तुलसी के दर्शन करने मात्र से आप देखेंगे कि आपका पूरा दिन अच्छे से गुजरता है. जब भी आप सोकर सुबह उठे, तब आप अपने चेहरे को द वास समझा जाता है. तुलसी की जड में मा लक्ष्मी का वास समझा जाता है. इसके हर हिस्से में भगवान कृष्ण का वास समझा जाता है. दोस्तों, मंजरी में बजरंग बली का भाग समझा जाता है. नुकृष्ण प्रभुश्री राम और हनुमान जी महाराज को बिना तुलसी पत्ते के भोग नहीं चड़ाया जाता है, और ऐसा भोग भी स्वीकार नहीं करते जिसमें तुलसी ना हो दोस्तों। वास्तु शास्त्र में कहा जाता है कि जीज घर में तुलसी का पौधा लगा हो उस घर में कभी भी किसी भी तरह के रोग नहीं आते और अगर इसे सही दिशा में रखा जाए और नृत्य के नृत्य के लिए जिससे इसका पूजन किया जाए तो उस घर में वास्तु दोश उत्पन्न नहीं होता और यह भी समझा जाता है कि घर में किसी भी तरह की बड़ी अन्होनी होने से पहले तुलसी का पौधा उस बला को अपने उपर लेता और आपको माता की तरह सुरक्षा प्रदान करता है खुद बलिदान देकर हम सभी की रक्षा करता है इसलिए हमें अपने घर में तुलसी का पौधा जरूर लगाना चाहिए दोस्तों तुलसी का पौधे हमें शुद्ध ऑक्सीजन देने के साथ साथ अनेक तरह के चमतकारी लाभ भी प्रदान करता है जिसके बारे में आज हम बताएंगे दोस्तों इस धर्ती के के पौधे की वनस्पतियां से कई आध्यात्मिक बातें जुड़ी हुई है इनको पूजनिय समझा गया है और इनमें देवी देवताओं का वास समझा गया है दोस्तों, तुलसी के पौधे की पद्मा पुराण भ्रम, वे भारत पुराण, सकंद पुराण, भविश्य पुराण और गरुडिस प्राण में तुलसी के पौधे की कई विशेशताएं बताई गई हैं प्रचलित कथा के अनुसार, समुद्र मंथन के समय जो अमरित धर्ती पर छलका उसी से तुलसी की उत्पत्ती हुई और ब्रह्मदेव ने उसे भगवान विश्णु को सौपा दिया था दोस्तों, तुलसी हर हिंदू के घर में आंगन में जरूर होती है आप इसे रोज देखते होंगे परन्तु हम दावे के साथ कह सकते हैं कि तुलसी से मिलने वाले इन फायदों के बारे में आप शायद ही जानते होंगे इसके ऐसे जबरदस्त कारगर उपाए हम आज के वीडियो में बताने जा रहे हैं जो शायद ही किसी से आपने सुने होंगे और तुलसी के इन उपायों को में आपकी किसमत बदल जाएगी दोस्तों आपकी हर समस्या का तोड हर मंत्र तंत्र की गाठ तुलसी के माध्यम से निकाल सकते हैं फिर वह धन की कमी हो नजर बाधा हो शादी में आ रहे अडचने हो ग्रिह दोश हो कोई बिमारी हो हर मर्ज की दवा है तुलसी दोस्तों माना जाता है कि अगर कोई व्यक्ती लगातार एक महीने तकबजरंग बली को तुलसी के पत्ते लड़ू के साथ साथ या फिर किसी मिष्ठान के साथ चढ़ा दें उसकी कोई भी मनोकामना हो जरूर पूर्ण हो जाती है तुलसी की मंजरी उतारने से चल रही समस्याएं ततकाल दूर हो जाती है कई लोग करजे के बोज से परिशान हो जाते हैं कुछ लोगों के बच्चों की शादी होने में अडचने आती हैं तो तुलसी की मंजरी उतारने से उनके जीवन में चल रही सभी समस्याएं तुरंत ही दूर हो जाती हैं। जिससे व्यक्ति के जीवन में समस्या है, उसे ही मंजूरी उतारने के लिए बोले। में आगे बढ़ते हैं। अगर आपको जीवन में आगे बढ़ने में कोई परेशानी आ रही है, कठिनाईयां आ रही है, लगता है कि सब कुछ रुकसा गया है, तो इन्हें नहाने के पानी में डाल कर नहाएं। तुलसी की जड़ की मिट्टी बहुत प्रभावी होती है, नह पाने के पानी में। पानी में केवल इस मिट्टी को ढाल कर स्नान करेंगे, तब भी आपके जीवन से बहुत सारे दोश समाप्त हो जाएंगे। आपके जीवन में बरकत आएगी, आपको आगे बढ़ने से कोई ताकत रोक नहीं पाएगी। दोस्तों, तुलसी की जड़ की मिट्टी का तिलक लगाने से हाथ क्षेत्र में आपको सफलता मिलनी शुरू हो जाती है। इससे आपकी सम्मोहन शक्ती बढ़ती है, लोग मोहित हो जाते हैं, आपसे प्रभावित हो जाते हैं। ऐसा तिलक लगाने से आपका दुरभाग्य सौभाग्य में बदल जाएगा किस तरह की जानकारी आप हजारों रूपए खर्च करने से भी नहीं ले पाएंगे तो जो हम आपको बता रहे हैं उसे ध्यान से सुनना और पूरा वीडियो जरूर देखना आधा अधूरा ग्यान हमेशा घातक साबित होता है आगे इसके और भी लाभ बताएंगे जो आपको लाखों करोडों का फायदा पहुँचा सकते हैं दोस्तों हर रोज तुलसी का पत्ता हमें खाना चाहिए जो व्यक्ति ऐसा करता है उसके पूरे जीवन भर सर्दी, खासी, जुकाम, बुखार ऐसी बीमारियां नहीं होती परन्तु इसे निरंतर करते रहें बीच में छोड़े नहीं, जिन लोगों को मौसम बदलते ही सर्दी जुकाम हो जाता है, बुखार आ जाता है, मौसम बदलते ही तबियत खराब होनी शुरू हो जाती है ऐसे लोगों को और कोई उपचार लेने की आवश्यक्ता ही नहीं है अगर आप अपनी यदि रोग प्रतिरोधक शमता बढ़ाना चाहते हैं, तो बस हर रोज एक तुलसी का पत्ता खाना शुरू कर दें ध्यान रखें, रविवार को तुलसी के पत्ते कभी भी तोड़े नहीं जाते, तो एक दिन पहले शनिवार के दिन दो पत्ते तोड़के रखें, ताकि रविवार दिन आपको पक्का तोड़ना न पड़े दोस्तों, वैसे अमावस्या, पूर्णिमा और एका दशी के दिन तुलसी के पत्ते नहीं तोड़े जाते, और बिना स्नान किये हुए तुलसी को तोड़कर जो मानव पूजा करता है, वह अपराधी होता है, उसकी की हुई पूजा निश्फल हो जाती है इसका और एक चमतकारी फाइदा बताते हैं, अगर आप निर्धारित संख्या में छह महीने तक तुलसी के पत्ते खाते हैं, निर्धारित संख्या मतलब अगर आप चार की संख्या में खाते हैं, रहे हैं, तो रोज चार पत्ते ही खाने हैं, और अगर आप पांच की संख् देखना आपको गरिमा, महीमा, लखीमा सहित आठ तरह की सिद्धियां प्राप्त हो जाएंगे। जिन्हें कई तरह की सिद्धियां प्राप्त हैं। तो अगर आप निर्धारित संख्या में छह महीने तक तुलसी दल खाते हैं, तो आपको इन अश्ट सिद्धियों की प्राप्ती होगी, जिससे व्यक्ति असंभव कार्य को संभव कर सकता है। इससे शरीर और रोग करें। योग मुक्त रहता है। जो लोग रोगों से मुक्त रहना चाहते हैं, वे तुलसी के पत्तों का रोजाना नियमित सेवन करें। चलिए, अब जानते हैं तुलसी के और कुछ विशेश फाइदे। दोस्तों, जिन लोगों पर बाधाएं, नकारात्मक शक्तियादी का प्रभाव है, नजर दोश लग गया है। किसी के हाथ बधुआ लगी है क्योंकि इस दुनिया में बहुत से लोग ऐसे होते हैं, जो एक दूसरों से जलते हैं। उनकी नकारात्मक तरंगों के कारण नकारात्मक उर्जा आपको घेर लेती है। अगर आप चाहते हैं कि भूत, प्रेत, बाधा, नजर, दोश, किसी की। हाँ, ये बधुआ कभी भी आप होना लगे तो आपको तुलसी के पौधे की एक सूखी जड़ लेनी है। उसे चान प्रेत बाधा का असर हुआ है। ऐसे व्यक्ति एक काम करें। तुलसी की जड़ की मिट्टी घर में लेकर रखें। फिर रात में सोने से पहले इसे अपने माथे पर लगाएं। सारा दुष प्रभाव दूर हो जाएगा। नित्य ऐसा करने से आपको कभी भी भूत प्रेत बाधा नहीं सताएगी। अगर आप दुर्भाग्य से घिरे हैं, भाग्य आपका साथ नहीं दे रहा है। घोर निराशा च्छा गई है, घोर संकट आते रहते हैं। आपके अपने भी पराय हो गए। आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा कि क्या किया जाए तो आप तुलसी के डॉट इद की माला बना कर बजरंग बली और भगवान श्रीराम की मूर्ति या तस्वीर पर 21 दिन तक लगातार चढ़ा दें। बड़े से बड़े संकट, परेशानिया, करजे का बोज तक दूर हो जाएगा। आपको एक हफते में ही इसके परिणाम मिलने शुरू हो इसमें से कोई भी उपाय आप करें और पूरे विश्वास और सकारात्मक मनोबल के साथ करें। ये कोई हवा हवाई बात नहीं है, बिलकुल कारगर उपाय है। जब आप तुलसी के पत्ते हनुमान जी या प्रभू श्रीराम को चढ़ाते हैं, तब हनुमान जी आपके कार को सफल करने के लिए विवश हो जाते हैं। बेटी की शादी में दिक्कत आ रही है या शादी बार-बार तूट रही है तो आदत बना लें कि प्रतिदिन नियमित रूप से तुलसी को जल चढ़ाएं। इसके साथ ही जल अर्पित करने के बाद तुलसी के सामने हाथ जोड कर अपनी इच्छा पूरी होने की प्रार्थना करें तो जल्द ही उसके विवाह के योग बनेंगे। व्यापार में नुकसान से बचने के लिए हर शुकरवार को तुलसी में कच्चा दूध अर्पित करें। मिठाई का भोग लगाएं। भोग लगाने के बाद बचा प्रसाद किसी सुहागिन को दान कर दें। ऐसा करने से बिजनेस में लाभ के योग बनने लगेंगे। दोस्तों, आपके घर में जो तुलसी पौधा लगा है। एक बार देखना कि आपने उसे किस दिशा में रखा है। तुलसी से शुभ परिणाम प्राप्त करने के लिए उसे उचित दिशा में रखना आवश्यक होता है। तो तुलसी के पौधे को अगर आप उत्तर की तरफ रखते हैं तो इससे धन की प्राप्ती होती है। इससे आपके घर में धन निरंतर आता रहेगा। बशर्ते आप उसकी अच्छे से देख भाल करें। नियमित पूजन करें। तुलसी का पौधा अगर आप पश्चिम दिशा में रखते हैं तो घर में सुख, शान्ती और वैभव का वास होता है। अगर पूर्व की तरफ रखते हैं तो निरोग माया प्राप्त होती है और इससे शत्रु नाश हो जाता है। हर शत्रु का मतलब की आपके घर म दुख, तकलीफ, परेशानी ऐसे शत्रु जो आने वाले होंगे उन्हें तुलसी मैया नश्ट कर देती है। परंतु अगर आप दक्षिन दिशा की तरफ तुलसी के पौधे को रखते हैं तो इससे संपूर्ण घर बरबाद हो जाता है। आपने जरूर देखा होगा कुछ लोगों के घर में तुलसी का पौधा लगा रहता है परंतु ऐसे व्यक्ति दरिदरी रहते हैं। दरिदरी का एक कारण यह भी हो सकता है कि वह तुलसी के पौधों को दक्षणी दिशा में रखा हो। ना तो तुलसी को रखने में दिशा का खास रूप से ध्यान जरूर र जहां भी तुलसी का पौधा रखा जाता है, वहां के आसपास हमेशा साफ सफाई होनी चाहिए। दोस्तों, इसी के साथ तुलसी से जुड़े कुछ चमतकारी उपाए, जिन्हें आप अपनी सुविधा के अनुसार जरूर करें। तुलसी की पत्तियां जब सूख जाएं, तो आप उन पत्तियों को अपने नहाने के पानी में इस्तिमाल कर सकते हैं। जहां आप अपना धन रख दें। ऐसा करने से मा लक्षमी की कृपा बनी रहती है। व्यक्ति को आर्थिक समस्याओं से जूजना नहीं पड़ता है। व्यक्ति की आर्थिक उन्नती होती है। दोस्तों आईए। अब जानते हैं जन्माष्टमी की व्रत कथा। दोस्तों सकंद पुरान के मुताबिक यातिवंश के राजा उग्रसेन का राजचलता था। उग्रसेन का सबसे बड़ा पुत्र कंस था जिसकी चचेरी बहन देवकी थी। कंस अपने ही पिता को जेल में डाल कर स्वयम राज करने लगा। वहीं दूसरी ओर कश्यप राश्य का जन्म राजा सुरसेन के पुत्र के रूप में यानी वासुदेव का जन्म हुआ। आग उसी का आठवा पुत्र तुम्हारे मौत का कारण बनेगा। ऐसा सुनते ही कंस देवकी को मारने के लिए हावी हो गया पर सैनिकों और वासुदेव के वचन ने ऐसा होने से बचा लिया। वासुदेव सत्यवादी थे। इन्होंने कंस को वचन दिया कि वो अपना आठवा को मारने का प्रण कर लिया। निश्चय अनुसार देवकी के सातों संतान कंस द्वारा मारे गए। इसके बाद देवकी के आठवें पुत्र का जन्म हुआ। भाद्रपद माह के कृष्ण पक्ष की अश्टमी तिथी को रोहिनी नक्षत्र के दौरान मध्य रात्री में थोड़ आओ, वहां एक कन्या का जन्म हुआ है, उसे तुम यहां ले आओ। ऐसा सुनते ही वासुदेव की हतकडियां खुल गई। वे तुरंत एक टोकरी में श्री कृष्ण को रख कर इसे माथे पर लादे गोकुल की ओर निकल पड़े। रास्ते में यमुना नदी बाल कृष्ण के चरणों को स्पर्ष करने के लिए उफान पर आ गई। फिर चरण स्पर्ष करते ही वो पुनह शांत पड़ गए। पर गई। इस प्रकार वासुदेव ने अपने पुत्र को यशोदा मैया के बगल में सुला कर वहां से कन्या लेकर वापस कारागार लौट जेल के दर्वाजे अपने आप बंद हो गई। उनके हाथों में फिर से हथकड़ी लग गई। सारे पहरेदार भी उठ गए और कन्या के रोने की आवाजे आने लगी। सूचना मिलते ही कन्स ने कारागार से कन्या को लाया और उसे मारने की कोशिश की। लेकिन वह आकाश में उड़ गई और बोली, अरे मूर्ख, मुझे मारने से क्या होगा? तुझे मारने वाला पैदा हो चुका है। इसके बाद कन्स ने क्रिश्न का पता लगा कर उसे मारने का खूब प्रयास किया। कई दैत्य राक्षस भेजे, लेकिन क्रिश्न, क्रिश्न को कोई मार न सका अंता श्री क्रिश्न ने कंस का वध किया और उग्र सेन को पुणह राजा बना दिया। इस प्रकार क्रिश्न, जन्माष्टमी की वरत कथा पूरी हुई। ऐसी मान्यता है कि जन्माष्टमी के दिन कहानी को पढ़ने या सुनने से वरती के सहारे आप धुल जाते हैं, किस्मत चमक जाएगी और आपके सभी दुखों का नाश हो जाएगा, सबसे पहला उपाय आपके अठके कारियों में गति लाएगा। दोस्तों, क्रिश्न जन्माष्टमी के दिन सुबह स्नान वध्यान आदी करने के बाद घर के बाल गोपाल को नई पोशाक पहना, यह भो ऐसा करने से भगवान श्री कृष्न का आशीरवाद मिलेगा और अटके कारियों में गति आएगी। दूसरा उपाय और इस उपाय से आपका भाग्य मजबूत होगा। दोस्तों, जन्माष्टमी के दिन बाल गोपाल को केसर, मेवा, मिश्री, साबुदाने या खीर का तु आग्य भी मजबूत होता है। तीसरा उपाय से आपके घर में धन-धान की कमी नहीं होगी। दोस्तों, सुख सम्रिध्धि के लिए जन्माष्टमी के दिन बाल गोपाल को पूजा करते समय एक पान का पत्ता भी अर्पित करें। फिर पत्ते पर सिंदूर से श्री लिखें और फिर उसको पूजा करने के बाद जहां पैसा रखते हो वहां रख दें। ऐसा करने से घर में धन-धानने की कमी नहीं होती और धन-संबंधित समस्या दूर होती है। इस उपाय से मिलेगा शुभ समाज चार दोस्तों निहसंतान दंपत्ती जन्माष्टमी के दिन गाय और उसके बचडे की सेवा करें और आशीरवाद लें। इसके साथ ही गाय और उसके बचडे की मूर्ती भी लेकर आए और बाल गोपाल के पास मूर्ती को रख कर उनकी भी पूजा करें। ऐसा करने से। भगवान कृष्ण की कृपा से जल्द शुभ समाचार सुनने को मिल इसके बाद गाय और बचडे की मूर्ती को इशान कोण में रखना आदर्श स्थान माना गया है। इस उपाय से आर्थिक तंगी होगी दूर कर्ज की समस्या से परेशान हैं तो जन्माष्टमी के दिन दक्षणावर्ती शंख से भगवान कृष्ण का अभिशेक करें। दक इस उपाय से व्यवसाय में होगी उन्नति कृष्ण जन्माष्टमी के दिन सुबह शाम 11 बार तुलसी की परिक्रमा करें और घी का दीपक जलाएं। इसके बाद 108 बार ओम नमो भगवाते वासुदेवा यह मंत्र का जप करें। साथ ही कपूर जलाकर उस पर थोड़ी मिश मिश्री डाल दें और कपूर और मिश्री का दान भी करें। ऐसा करने से नौकरी वव्यवसाय में उन्नति होती है। तो दोस्तों यह थी जन्माष्टमी से जुड़ी सभी अपनी महत्वपूर्ण जानकारियां और उपाय जिनको आपको इस बार जरूर करना चाहिए। तो दोस्तों आपको जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट में जरूर बताए।